किसान भाइयों, इस समय पर अधिकतर क्षेत्रों में सोयाबीन की फसल में फूल निकल चुके हैं और कुछ क्षेत्रों में फूल से फलियां बनने की स्टेज भी आ चुकी है। तो इस वीडियो में हम आगे डिटेल से बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में फलियां बनते समय पर हमें कौन-कौन से काम करना चाहिए, क्योंकि बहुत से किसानों के यह समस्या आती है कि उनके सोयाबीन में फूल तो बहुत ही अधिक संख्या में निकलते हैं लेकिन फलियां बहुत ही कम बनती है। मतलब कि जब फूल निकलते हैं उस समय पर ऐसा लगता है कि इस बार काफ़ी अधिक फलियां आएगी और काफ़ी अधिक उत्पादन मिलेगा, लेकिन जब फलियां बनती हैं तब फलियां फूलों के अपेक्षा आधी ही बन पाती है। तो उसका क्या कारण हो सकता है? इसके अलावा बहुत से किसानों के सोयाबीन में जब फलियां बनती हैं तब फलियां बहुत ही छोटी रह जाती हैं, मतलब कि सिर्फ दो दानों की ही फलियां बन पाती है। तो फूलों से अधिक से अधिक संख्या में फलियां बनाने और फलियों की साइज और फलियों की लंबाई बढ़ाने के लिए हमें फलियां बनते समय कौन-कौन से काम करना चाहिए, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, सबसे पहले तो यह बात करते हैं कि फूल अधिक संख्या में आने के बावजूद फलियां कम क्यों बन पाती हैं। तो इसके दो मुख्य कारण हो सकते हैं। पहला कारण, या तो फूल झड़ जाते हैं और दूसरा कारण यह है कि फूलों को इल्लियाँ खा जाती है। किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल जब फ्लावरिंग स्टेज में आती है उस समय पर इल्लियाँ पौधे के अंदर छिपी रहती है। अगर आप पत्तों को देखोगे तो उसमें आपको पत्ते कटे हुए नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि ये जो इल्लियाँ होती हैं ये फूलों को खाना स्टार्ट कर देती हैं। और सोयाबीन की फसल में भराव होने के कारण आपको इल्लियाँ नज़र भी नहीं आती हैं। इसलिए फूल तो बहुत ही अधिक संख्या में आते हैं, लेकिन इल्लियाँ फूलों को खा जाती हैं या फिर फूलों को काट देती हैं, जिसकी वजह से फलियाँ बहुत ही कम बन पाती है। तो इसका सॉल्यूशन यह है कि आप अपने खेत में रोज़ाना जाकर देखिए, आप पौधे को अंदर से देखिए, अगर आपको उसमें अंदर इल्लियाँ नज़र आ रही हैं तो फिर उन इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए आप किसी अच्छे कीटनाशक का प्रयोग कर लीजिए। अगर बात करें कि कौन सा कीटनाशक डालना चाहिए तो इसके लिए हमने हमारे चैनल पर एक वीडियो पहले ही बना दिया है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिए। इसके अलावा कई बार फूल झड़ने की समस्या भी आ जाती है। फूल झड़ने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि समय पर बारिश ना होना। अगर आपका पौधा फ्लोरिंग स्टेज में है और पौधे में नमी खत्म हो जाती है तो उससे फूल झड़ने की समस्या आ सकती है। इसके अलावा पोषक तत्वों की कमी के कारण भी फूल झड़ने की समस्या आ सकती है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि आप किसी एमिनो एसिड टॉनिक का स्प्रे कर दीजिए। इसके अलावा कई बार फलियों की साइज बहुत ही छोटी रह जाती है, मतलब कि जहां पर तीन दानों की फलियां बननी चाहिए थी वहां पर सिर्फ दो दानों की ही फलियां बन पाती है।
तो उसका कारण पॉड ब्लास्ट फंगस भी हो सकती है। किसान भाइयों, फलियों को पॉड बोलते हैं और ब्लास्ट मतलब होता है झुलसन। इस रोग को फली झुलसन के नाम से भी जाना जाता है। यह रोग मुख्य रूप से फंगस की वजह से फैलता है। किसान भाइयों, अगर आपके सोयाबीन में फलियां बनते समय पर इस रोग का अटैक हो जाता है तो उसकी वजह से फलियों की साइज छोटी रह जाती है, फलियां सड़ जाती हैं। इसके अलावा कई बार फलियां सूख भी जाती हैं, फलियों में दाना नहीं बन पाता है। तो आप अपने सोयाबीन के खेत में जाकर ध्यान से देखिए, अगर उसमें पॉड ब्लास्ट, एंट्राक्नोज जैसे रोगों का अटैक हो रहा है तो उसके लिए आप टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर युक्त फंगिसाइड या फिर पायरेक्लोस्ट्रोबिन का स्प्रे कीजिए, जिससे आपके सोयाबीन में पॉड ब्लास्ट और एंट्राक्नोज का अटैक नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप सोयाबीन की फसल में फलियां बनते समय पर एन पी के जीरो बावन चौंतीस खाद का स्प्रे करते हो तो उससे भी फलियों की साइज में बढ़ोतरी होती है। किसान साथियों, एन पी के जीरो बावन चौंतीस में बावन प्रतिशत फास्फोरस और चौंतीस प्रतिशत पोटास अवेलेबल होता है, जो पौधे की जो फलियां होती हैं, फलियों की साइज बढ़ाने में सहायक होता है। इसकी मात्रा आपको एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से रखना चाहिए, मतलब कि पंद्रह लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में सौ ग्राम डालना चाहिए। तो किसान भाइयों, अगर आप वीडियो में बताई गई सारी बातों को फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए आपके सोयाबीन में जितनी संख्या में फूल आएंगे उतनी ही संख्या में फलियां भी बन जाएगी। तो इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, इस समय पर आपके सोयाबीन में कौन सी स्टेज चल रही है, कमेंट करके अवश्य बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।